कि ये जो पूरा माहौल देख रहे हैं आप, राममय माहौल हो रहा है और चुनावों का भी माहौल आने वाला है, ये जो नेता बहिष्कार कर रहे हैं, मतलब मैं ये कह रहा हूं कई नेताओं ने बाकायदा बोला हम बॉयकॉट करेंगे, यानी बहिष्कार करेंगे इस कार्यक्रम का, तो पब्लिक क्या करेगी?
अरे सर, ये तो ये तो आध्यात्मिक उत्सव है। आप देखो घर में बहुत अच्छी शादी हो जाए, खूब अच्छी शादी हो जाए, सब कुछ ठीक हो, आपको उस घर में भी दो चार फूफा मिल जाएंगे, अजी हमारे हिसाब से ना हो रहा है, हम ना मान रहे हैं इसमें।
जी।
उन फूफाओं के रूठने से ना तो शादी रुकती, ना संततियां पैदा होना रुकती।
जी।
दो चार दिन के रूठे हैं, फिर आ जाएंगे। दावा कर रहा हूं, यही इसी सरयू में फोटो खिंचवाते ना दिखे तो नाम बदल देना आप, मेरा सब यहीं आएंगे।
लेकिन आ, सनातन को लेकर बहुत कुछ कहा गया बीते दिनों। स्वामी प्रसाद मौर्य ने तो कहा कि हिंदू एक धोखा है। आपने जिनका नाम लिया उदयनिधि स्टालिन, उन्होंने भी सनातन को लेकर एड्स, कोविड, पता नहीं क्या क्या बोला। क्या आपको लगता है, क्या आपको लगता है कि ये जो पॉलिटिकल दौर है इसमें हम भूल गए हैं कि मर्यादा क्या होती है? ये देश तो सनातनी है, ये रामकृष्ण का देश है।
देखो क्या है ना, ये पहले पहले ये फार्मूला चला था, ये फार्मूला पैंसठ साल चला इस देश में, जहां माइनॉरिटीज को ये बताया गया कि तुम तब तक सुरक्षित हो जब तक मैं तुम्हारे साथ हूं। माइनॉरिटी भले बेचारे, उन्होंने सोचा ऐसा ही होता होगा, वो भले होते रहे, कॉम्बिनेशन बनता रहा। हर कोरोना का वैक्सीन आता है, इस माइनॉरिटिज्म का वैक्सीन आया मेजोरिटिज्म।
जी।
अब मेजोरिटिज्म ने बताया कि देखो ऐसा नहीं है, हम अगर एक साथ लड़ेंगे तो तुम कुछ नहीं कर पाओगे। तो अब सब जाति, सब चीजें एक विगलित हो गई और एक मेजोरिटी के लोग एक साथ इकट्ठे हो गए।
जी।
सोचते पहले भी थे ये, सोचता पहले मैं भी था, पर मुझे लगता है यार मुझ में ही कुछ कमी होगी जो मेरे विचार से पॉलिटिकल पार्टियां डील नहीं कर रही। अब पॉलिटिकल पार्टीज आ गई जिनको पता है कि ऐसे करने से फायदा होगा, तो वो फायदा कर लेने आई है। आप अपना नुकसान लेके बाहर क्यों खड़े हैं? आप भी फायदा लेने आ जाओ यार, इसमें क्या दिक्कत है?
पर, पर समझ नहीं आ रहा, चुनाव पे चुनाव हार रहे हैं उसके बाद भी नहीं समझ रहे। लेकिन ram mandir नहीं आएंगे लेकिन शिव के धाम जाएंगे, ram mandir नहीं आएंगे लेकिन किसी और मंदिर में चले जाएंगे, ram mandir नहीं आएंगे सुंदरकांड का पाठ कराएंगे दिल्ली में।
हो सकता क्या होता है, आपने आ, क्रिकेट में एक एक खिलाड़ी के लिए कहते हैं ना, आ, कदम फ्रीज हो जाना, उसमें आउट हो जाता है।
जी जी।
खिलाड़ी कहता है मैं आगे बढ़ूं कि पीछे जाऊं, आगे बढ़ूं कि पीछे जाऊं, सुंदरकांड करूं कि लंका कांड करूं, आगे जाऊं कि पीछे जाऊं। उस चक्कर में खिलाड़ी आउट हो जाता है, तो उस चक्कर में आउट हो रहे हैं। और मुझे लगता है कि ये राजनीतिक विषय है नहीं, आपका तो देखिए दैनिक काम है हर विषय को राजनीतिक बनाना, आपकी एक्सपर्टीज इस बात।
पर राजनीतिक विषय है कुमार भाई, इतनी सारी बातें हुई।
जिन लोगों ने बनाया वो भी गलत हैं, देखो, जो लाभ उठा रहे हैं वो कौन आदमी लाभ नहीं उठाएगा, मुझे बताओ आप। आपको कल को आपके नौकरी देने वाला आपका चैनल कल को कहने लगे अमिश भाई कि हम आपको लाख रुपए देते हैं अमिश जी, कल से हम आपको दस लाख देंगे, तो आप मालिक से लड़ोगे नहीं जी मैं तो नहीं लूंगा, मैं तो एक ही लाख लूंगा।
जी जी।
आप कहोगे बहुत अच्छा सर, आपने बहुत अच्छा। तो रामचंद्र जी ने इनसे कहा, जिन्हें फायदा मिला, कि बेटा मैं तुम्हें इतनी सरकारें देता हूं, तो कहा हाँ प्रभु लाओ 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 सरकार लाओ सरकार। दूसरे समझ ही नहीं रहे इस बात को, क्या करें।
बाकी लोग संकटों में फंसे हैं तो सुंदरकांड करा रहे हैं।
देखिए, आप फिर मुझे वहीं ला रहे हैं जहां मैं नहीं आऊंगा।
मैं सवाल तो पूछूंगा, सवाल पूछने का तो अधिकार है,
देखिए, इतना अच्छा विषय है, सरयू जी का किनारा है। कल
तभी तो सरयू का किनारा है, तभी तो मैं चाहता हूं कि आप सच बोले।
मैं सच ही बोल रहा हूं, सरयू के किनारे, सरयू के किनारे पे सच बोल रहा हूं।
हमेशा बोलते हैं।
आप मुझे बताइए, आपको कोई अपने घर खाने के लिए बुलाए और एक तरफ खीर रखी हो और एक कटोरे में भूसा रखा हो, तो आप क्या खाएंगे?
खीर खाएंगे। और क्या।
आप मुझे भूसा परोस रहे हो कि इस पर टिप्पणी करो, मैं क्या और फालतू की बात।
जब आप कार सेवकों को याद करते हैं, मैं ram mandir की बात करता हूं, कार सेवकों को याद करते हैं और उस दौर की बात को देखते हैं कि क्या हुआ होगा, तो क्या मन में भाव आता है कुमार भाई?
मैंने अपनी जवानी का जो पहला आंदोलन देखा है वो दो आंदोलन देखे, एक मंदिर आंदोलन और एक मंडल कमीशन।
जी। जी।
हम लोग उन्नीस बीस साल के थे।
और फिर आपने अन्ना आंदोलन खड़ा कर दिया,
विश्व हाँ, वो भी खड़ा किया और अच्छा आंदोलन था, बहुत ऐतिहासिक था।
बहुत ऐतिहासिक आंदोलन था, कोई दो राय नहीं है।
किसी आंदोलन का आउटपुट क्या निकलता है यह अलग बात है, लेकिन आंदोलन बहुत बड़ा था और हमने अपनी पूरी जान लगाई, नौकरी छोड़ दी विश्वविद्यालय की, इस्तीफा
तो ये लाइव तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर, छह तस्वीरें फिलहाल हम आपको दिखा रहे हैं। बहुत ही खूबसूरत नजारा जो ठीक प्राण प्रतिष्ठा से पहले आता है। प्राण प्रतिष्ठा की ये तस्वीरें, समारोह की ये तस्वीरें जो कल को लेकर।
खाना खाया, भाई आज तो राम जी ने आनंद कर दिया। अरे नास जा, राम जी के नाम पे ही मान जा। इतनी गालियां, इतनी प्रशंसाएं, हर सांस में राम है। और आप सोचें कि उस विषय को आप इग्नोर कर दें तो फिर आपकी आध्यात्मिक, सामाजिक और राजनीतिक तीनों भूल हैं।
कार सेवकों का मैंने सवाल पूछा तो मन में भाव क्या आता है कुमार भाई?
लोग कहते हैं कि <clears throat> एक पॉलिटिकल पार्टी ने इसका लाभ ले लिया।
ये पॉलिटिकल पार्टी ने लाभ नहीं लिया। समाज में एक आंदोलन पैदा हुआ, समाज में लोगों की नाराजगी पैदा हुई और उन्होंने पॉलिटिकल लीडर खड़े करे, चाहे विनय कटियार हो, चाहे उमा भारती हो, चाहे आदरणीय अशोक सिंघल जी हो, चाहे लालकृष्ण आडवाणी हो, चाहे एकात्मकता रथ लेने वाले मुरली मनोहर जोशी हो, चाहे आडवाणी जी के रथ के सारथी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो, इन सब लोगों की राजनीतिक कुशलता और नेतृत्व इस जनता ने तैयार की जो कह रही थी कि हमारा कोई नहीं सुनना, भैया हमारी सुन लो। इन्होंने कहा हम तुम्हारी सुनेंगे, हम खड़े हो जाएंगे। वो नेता बन गए। नेता कैसे बनता है? एक भीड़ में एक पुलिस वाला या एक कोई सरकारी कर्मचारी या एक कोई गुंडा, एक कोई बदमाश आदमी बदतमीजी कर रहा हो, सौ लोग देख रहे हो, एक लड़का खड़े होकर कहे ओए ये नहीं चलेगा, उसके पीछे लोग खड़े हो जाएंगे। बिल्कुल सही कह रहे हो भाई साहब आप, दो सौ जगह यही चल रहा था। आप इतने बड़े आंदोलन को इसलिए दबा रहे थे कि सरकारें नहीं थी और आप माइनॉरिटी वोट्स के सहारे चढ़े हुए थे। तो कुछ लोगों ने कहा हम तुम्हारे साथ खड़े हैं, कोई दिक्कत नहीं। आज कह रहे हैं जी क्रेडिट ले रहे हैं। भैया वो क्यों नहीं क्रेडिट लेंगे? उन्होंने मेहनत कम करी है क्या?
सरकार भी गवाई थी।
पांच, मुझे याद है हापुड़ में चुनाव था, हमारे एक दोस्त बड़े भाई जैसे विधायक लड़े थे, जीत गए, विजेंद्र कुमार, दलित वर्ग से आते थे, बड़े भले आदमी हैं, अभी भी हैं। अटल जी की सभा थी, मैं उस सभा में उनके मित्र होने के नाते, परिवार के होने की व्यवस्था में था। अटल जी पीछे से चढ़े, एक महिला ने अटल जी को हाथ जोड़े, अटल जी ने उसके हाथ पकड़े और कहा माई भाजपा को वोट दीजो। पता है उस महिला ने क्या कहा अमिश भाई?
क्या कहा?
उसने कहा लल्लू तुम राम के काजे पांच सरकार दे सको, हम एक वोट ना दे सके तुम्हें। अब आप बताइए, इसका पॉलिटिकल यूटिलाइजेशन किसी पार्टी ने अगर किया, भारतीय जनता पार्टी सत्संग करने आई है, कांग्रेस जो है वो भंडारा खोलने आई है या कवि सम्मेलन कराने आई है, पॉलिटिकल पार्टी है।
ये बात। एक और भी पॉलिटिकल पार्टी, आम आदमी पार्टी।